Guys, welcome back to the my YouTube channel crypto tenet. दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे LUNC token के बारे में। LUNC token अभी अगर करेंटली आप देखें तो साढ़े बारह परसेंट के करीब डाउन है। देखिए न्यूज़ तो अच्छी नहीं है कि ये डाउन क्यों है, इस पे हम पूरे अच्छे से डिस्कस करेंगे और आपको पूरी जानकारी देंगे कि इसके पीछे क्या रीज़न है। तो वीडियो को अंत तक देखना दोस्तों, मिस मत करना। तो चलिए अब बात करते हैं सीधे कि डाउन क्यों है। यहाँ पे अगर हम देखें तो binance जो आप लोगों को पता ही है बर्निंग कर रहा था, उसने क्या किया, बर्निंग उसने सस्पेंड कर दिया है कि वो अब बर्निंग नहीं करेगा। उसके पीछे क्या रीज़न है वो मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ। तो दोस्तों देखिए, टेरा जो फाउंडेशन है LUNC का, उन्होंने क्या किया था, एक प्रपोजल लेकर आए थे। आपको पता ही होगा प्रपोजल, जो प्रपोजल यहाँ पे है आप देख सकते हैं, proposal one zero nine eight three and proposal five time one. ये इस प्रपोजल में ये था कि इससे जो भी बर्निंग होगा ना, बर्निंग के थ्रू रीमिंट होगा और उस रीमिंट का जो भी टोकन आएगा वो कम्युनिटी पूल में डाल दिया जाएगा। किसके लिए? चेन को डेवलपमेंट करने के लिए यूज़ करेंगे। लेकिन binance को ना इसमें प्रॉब्लम थी कि भाई जो मैं बर्न कर रहा हूँ, आपको सपोर्ट कर रहा हूँ, उसकी मिंटिंग नहीं होनी चाहिए, रीमिंट नहीं होना चाहिए। तो binance ने यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इन्होंने सीधा-सीधा लिखा है, Binance is in discussion with the Terra Grant Foundation which is lead by Terra Classic core developer Edward Kim, make necessary changes. यानी वो चाहता है कि एक तो आप बर्न का अलग से वॉलेट बनाओ binance के लिए, जिसके थ्रू वो जब भी कभी बर्न करे तो उस बर्न पोर्टल से जब भी वो बर्निंग वॉलेट में डाले तो वहाँ से कोई भी रीमिंट नहीं होना चाहिए। क्योंकि भाई कहीं ना कहीं अगर binance इतनी ज़्यादा सपोर्ट कर रहा है, बर्न कर रहा है, तो वो रीमिंट करके वापस से अगर आएगा तो उसके बर्न करने का क्या फ़ायदा। तो उसने एक चीज़ ये कहा। दूसरा उसने ये क्या, white listing Binance wallet to prevent tax when transferring between the these wallets. जब कभी भी इसमें वो क्या करे, बर्न को जो वॉलेट है बनाया गया उसमें वाइट लिस्टिंग करिए, ताकि जब कभी भी वो बर्निंग जो आपका एड्रेस है उस वॉलेट में सेंड करे जो भी टोकन है बर्न वाले, तो उसमें कोई टैक्स नहीं करना चाहिए। क्योंकि अगर कहीं ना कहीं टैक्स कटेगा तो इन्होंने जो है कि इनके ब्लॉकचेन में एक कोड है कि अगर वो टैक्स कटता है तो वो टैक्स के थ्रू कहीं ना कहीं आगे चल के कुछ दिनों बाद रीमिंट हो जाता है, तो वो चीज़ भी नहीं होनी चाहिए। तो binance का बिल्कुल सही जो है कि स्टेप है कि जब तक आप जो है कि ये दो उसके कंडीशंस नहीं मान लोगे, binance क्या करेगा, वो बर्निंग को स्टॉप कर चुका है। और जो बर्निंग है स्टॉप कब तक है, आप देख सकते हैं कि जनवरी से लेकर के मार्च 2023 तक के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे ट्रेडिंग फीस अंटिल 2023 तक के लिए उसने क्या किया है, बर्निंग को सस्पेंड कर दिया है, जिसकी वजह से अगर आप देखें तो यहाँ पे आपका 12% डाउन है terra luna. यही रीज़न है। देखिए binance करना कहीं ना कहीं कहना ठीक है भाई, अगर आपने प्रपोजल पास किया तो उस प्रपोजल में binance जो कर रहा है, बर्न कर रहा है, इतना ज़्यादा सपोर्ट कर रहा है, तो आपको उसका जो है कि बाद में रीमिंट नहीं होना चाहिए ना। पता चला आपने तो बर्न कर रहे हैं लेकिन प्राइस में कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ रहा है, सप्लाई कभी कमी नहीं होगी, तो आगे चलकर रीमिंट हो जाएगा, रीमिंट होने के बाद कम्युनिटी पूल में आप डाल दोगे चेन डेवलपमेंट के लिए, चेन डेवलपमेंट के लिए कहीं और से फंड लाओ ना भाई, ये रीमिंट करके ही आप उसी में से जो है कि कर रहे हो, ये तो गलत बात है। तो binance ने बिल्कुल सही स्टेप लिया है। तो आगे देखते हैं कि क्या होता है। 2023 के लिए उसने अपना बर्निंग तो स्टॉप कर ही दिया है मार्च तक। आगे अगर वो बर्निंग स्टार्ट होती है, लेकिन एक चीज़ और उसने बोला है कि moreover the crypto exchange will burn 50% of LUNC spot and margin trading fees instead of 100%। मतलब पहले जो वो क्या करते थे, जब भी स्पॉट ट्रेडिंग कोई करता था उसका 100% जो भी फीस आता था वो LUNC को बर्न करने में यूज़ करते थे। लेकिन अब क्या करेंगे वो ओनली 50% यानी 50% ही वो बर्न करेंगे और उसको तब तक वो जो है कि सेंड नहीं करेंगे वो बर्न करने वाला टोकन, जब तक ये क्या करेंगे अपना वाइट लिस्ट वॉलेट नहीं बना देंगे कि जब भी कभी वो उसमें सेंड करें बर्न वाले टोकन तो उसका कोई टैक्स चार्ज नहीं होना चाहिए और अगर उस वॉलेट में जाए तो कभी भी रीमिंट नहीं होना चाहिए। इसीलिए इन्होंने क्या किया है, डिले किया है, तो जिस वजह से आपको देख सकते हैं प्राइस में इतना ज़्यादा फॉल देखने को मिल रहा है। देखिए दोस्तों, कहीं ना कहीं आगे चल के अगर आपने होल्ड कर रखा है लॉन्ग टर्म के लिए तो आगे चल के बहुत सारे जो है कि एक्सचेंज इसको सपोर्ट कर रहे हैं। लास्ट दो महीनों में binance ने दो बिल दो बिलियन यानी दो बिलियन से जो है कि टोकन बर्न कर दिए हैं और बाकी 11 बिलियन टोकन बर्न हुए हैं और अदर एक्सचेंज मिलके बर्न कर चुके हैं। तो कहीं ना कहीं बहुत सारे एक्सचेंज इसको सपोर्ट कर रहे हैं। आगे प्राइस आगे देखेंगे कि काफ़ी ज़्यादा पंप देखने को मिल सकता है जब ये मार्च के बाद स्टार्ट होगा फिर से बर्निंग binance की तरफ से। तो I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।